जाइस मोबैल की फ्लेज जला रखिए अब भाई सब में से ओन करने वाल हूं और जिकीन माने आप यह कीन नहोंगे कि इतने तेसकी ब्राइटनेस है आपको दिखाता हूं ओन करता हूं ओ देखें भाई जाओ आप कोगे समर भाई तुस्ते सी टीम ने बिदरी भाई भाई बहुत भारी पायब है अलो वेंट्स में नाव है समर तो भाई सब पहले में से नीचे रखता लोग जाओ वज तरी वज तरी यह क्या हो गया तो भाई तो शॉट कंट हो गया मेहनद बजगी भाई यह सार प्रस्ट मेंटिक कच चुके है अपना आप चलो भाई फटान के डामेंज ने धें लेटें मांत कर चूड़ dig नहीं है प्रति आप यूट्यव शॉर्ट की सपोड़ करो गा और बड़े लाइट के जोड़ते हैं तो आज ऐसे ऐसे लाइट बनेंगे जिसमें ऐसे ऐसे फॉंक्षिन होगे गाई सिकने माने भाई मज़ा जागा आपना अस तक नहीं देखा होगा ना सुना होगा लिए दोस्तों कम्प्लीट वो अच के जिगा चलेगा चलते बने टोई पर चलो तरह बालिया लगई समर एक्सपेरिमेंट तो भी आफटावट के डैमेशने देख लेते हैं गाईस मेरे डैमेशने देख लिए कोई को अटमेटिक कट गे थे तो यह 3 इंच के दो पीस है सावा इंच के चोड़ाई है 1.25 इंच ठीक है चोड़ाई तो भाईसे है म नाइन इच नाइन इच नाइन इच ओ अलो चले गाईस फटावट वही क्ल लेते हैं वही क्या देख लो यार हम क्या गड़ते हैं तो गाईस यह बिलबकुल मस्त चुपक चुका है बहतरीन और भहिया हमने इसका बना दिया बर्की का डिपा रह रुख जा के नागमनी ले दिये आप इससे बड़ा बना सकते हो इससे छोटा बना सकते हो जैसे आपकी रिक्वार्मेंट अब इसमां में एक ऐसी चीज लगानी है जो इसकी काफी लंब उमर कर दी और आप लंबे समय तर इसका यूस कर सकते हो इतना चिप गैस आपको कहनी मिलने वाला जुगा रही देगा वैसा यह रहे फैन जोकि एजोष्ट फैन है या इन्वर्टर फैन है और तीच से लगाता हूं तो काफी जादे इरिये कवर कर लेगा तो कई समी छोटा लगा सकते हैं यह वी काफी अच्छा काम करेगा इसके अंदर है चलो भाई यह ले ले लेते हैं अच्छी अच्छा करते हैं और भाई यह है 40 वाई 40 mm जानी को ओनी 4 cm की वाई सबसापर इसके निगा लेंगे मिट सेंटर बीच में लगा लेंगे तो ठीक रहाएगा अजगा सकते लेकिन बीच में लेंगा तो ठीक रहाएगा सारी हीट एक जगह से ठीच लेगा अगर इसे अंदर स बिल्कुल गोल होल हो गया है और भाई यह इसके ऊपर तो लग जाएगा इसके अंदर में सैड में होल करने है जिस जगह थोड़े सी हवा आते रहे और यहां से हीट निकलती रहे 2 इंच का गेप 2 इंच का गेप और 2 इंच का गेप मुझ टोड़े भाईव पूर पका गेप मुझ लाईब पका गेप यह बन चुकिए हैट सिंक आपको कैमेर पर अच्छे संहीद काई देगी क्यों इसमें चामक थोड़ी जाद होती है यह लगानी बहुत जड़ी है यह थोड़ा थोड़ा गया प्रका है जो इसमें होल हो यह नहीं यहां पर आराम से हवा खादन परदर बना रहागा इसे इसमें बिलुकल बरावर गैप में लगाऊंगा दीगाई सपोस्किजी दीखिए यह रही ऐसे लग रही है तो चार पांच और एक शे तो गाई शे तो बाई ऐसे लग जाए दो तीन और चार चार ऐसे लग जाएंगी आप गाईस मुझे बीच में से फैनी कटिंग करनी है माग लागा फटाऑ च्ट में हवल कर लेते हैं गाइस में रात में दो तरे का वाशा है एक आप जानती होगा के इनमें गरंट फ्लो नहीं होगा काई समें ने फैंवर का ही वाशा लगा यह यह डियो भरूप जाएगा और यह एलवन शीट बरूप जाएगी तो दीख रह अब फटावर्ट इसके तरीकर से सारे में डियू भी लगा देते हैं तो गाइस ये तो चुका है बिलुकुल कम्प्लीट अब भाइसाब फटावर्ट इसके करते हैं या कनेक्शन तो गाइस सारे करेक्शन कंप्लेट हो चुके हैं अगर आपको ये लगारागी गाइस ये वायर ऐसा बिलुकुल भी नहीं यकिन मानिए ये अभी भी कम चमक रहे हैं और जो कोटिंग वाले वाले यलो वाले ये मैंने साडम लिये हैं गाइस मैं चाहँ पीछे से ले सकता था कि दीले जैसे लेकिन भाईइसां तो यहां पर वायरा रहते वायर होते हैं तो मैं credit करने सारे पहलों मकनेक्ने कंच है सारे सारे मalashank और गाईस मैंने सारे sam grass Central को ये हैंद पेपर शोटिंग तो नहीं है यह कंडूनेट प्रग्दिया मेले कहीं पर भी एक वाल पर लगा लेते हैं नहीं नहीं दूसरे लगो नहीं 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 कहीं भी कुछ भी नहीं आ रहा है चलो बाई यह तो गया कंप्लेट वह यह है मैली कहीं से निकल जगे ता बहुत है मैं दूसरे भाई अचैंड से नहीं नहीं तो विए टूसरे मिले हैं तो कि और लागा थो छूड़ा था यह वाया कु ना कट दें और गाट गाइब लान ने कुछ चंज किये एक वार और बार एक मिर श्यान कि बीच में स्वीच देतें मैंने दो दो निकल लिए और यह दो प यहां मैं लगाने हुँ भाइस से पहले परण यह दो बाय मैं निकाले हैं घर जाओँ लगा सकता हूं इसे चीज़ लिए गोंगा जो स्वीच सभी और इसकी ब्रीटनिस भी कम और जो सब्सक्राइब के लिए कोलर का जो मोर्ट अपर उसकी स्वीड गार्ण करने के लिए और तो तो इसको लगाना तो बहुत एजिय बस यह दोन वार ऐसे देने हैं ठीक है और यह स्विच ओपी कर देगा और इसकी ब्राटनेस भी जाद होगी खेल इसके पहले फैन पर आते हैं इसका फैन लगाना वे तो भाई लोगो फैन तो बस थोड़ा सा ओपर चिपका लो एक ब सब्सक्ताइब इस फाघला सकते हैं यह फिंटके देजिए इस सप्लय लगा सकते हैं इतना जंचट में इस अपनी वीडियो में काफित्य बार उसी दिखा निया बता देता हूं मैंने बना लिए हैं वहना काफी टाइम लग जागा को बता देता हूं कि यह एक रिश्टर जोगी 470 किलो ओम का है यहां तक के लिए आगा आते हैं चाहँ और आयन 4W7 के यह वाला नेगटिव यह वाला पॉजिटिव यह दोनों एशी हैं यहां पर हमने एक वार दिखी सिल्वर और यहां लगेगा इनपुट 220 वोल्ड एसी का और एक वर यहां लगने वाला है अब इसके एक बढ़ देख लेते हैं यह के पैस्टर पच्छिस वोल्ड चॉर सत्रों मैं के पैस्टर लगा रहका है यह नेगेटिव यह पोजिटिव एक जिनर डावर जरूर लग लगा दिया है जितने वोल्ड लगा उतने वोले आपको आउटपुट देगा तो काईस मेरे को यकीन है कि आपको अच्छे से ट्रास्वाले सप्ले आगे हो की समाझ में मैंने काफिवर अपने वीडियो बता दिया है मैं फिल्प एक बार नीच चैट डिसक्प से लिंक दे लिए और कई यहां पर लगा लो भी या मतलग कुछ न कोच लगा लो इसमें करंट ना एक तो बाई सेफटी भी बहुत जरूरी है एक वाइस में एक वाइस ही ता इसमें यह बढ़ जाए जबाद अब लगा अब लगा सकते हो साइड में आगे पीछे मर यह तो कहीं भी ल मान लेते हैं तो हमनों नों की मान के साइड में कर लिए और मुझे लगा गाइस यह मैंने गलत में लिए पीछे लग लेते हैं जैसे निकाल आप इसका पता भी नहीं लगेगा कि वाई देखिए निकल चुका है अंदर है जो भी लेकिन आगे से पता ही लगेगा यह का इसका यह सकते साड़ सिस्टम लग रहा है यह इसे डिवार पर नहीं लगने देगा और मैंने सबस्गें एक सबस्क्षाइब विदा व्यां कम यह पटला मौटा नहीं मिलेगा एक इसका नत देख नहीं कोई पास नुदा हूँ यह लेना मार्कें से वा चप आपने प्रोजेक्ट में इसा मजबूतिया सी फिट करना जोगा इसी पूरा प्रोजेक्ट आराम सरु हुजाए तो भři ये ने दोनों को अच्या से चितकाना है यह राचु मेरे ख़्या डू जिलिया नि नॅधी रधे च्छो बॉटक रता है तब और इतना खराब करनां जयती हो लते गया डाया पैता सी गया है नहीं पर चौट पर नेट वोल्ड पर लगा सकते हैं वन्ना वैसे नट वोल्ड के रथ है ने इस्टर कुली पहतीर बन्च पुट चपकता है पीवीजी पाइप को लगाने थी होए याद गी थोड़ा तेड़ा मेड़ा मेड़ा तेड़ा सब चल जाए गा इसे कोई तकतली अब इसे भी उपकरा सकते हो तो आप इसे भी उपकरा सकते हो तो आपको दिखाया देता हूं तो यह दो तरह के डिफीजर जिने हम यूज कर सकते हैं इस रखते नेचे इससे आप अच्छी तरह जानते हो मोटर वाइंडिंग में यूज होती है और यह आपको बहुत सस्ती मिल जाएगी यह 25 रुपे मीटर मिल जाती है लेक्स इसमें में बैदर है यह काफी फ्लेक्सिवल है अब आते है इस पर भाइसा भी किन मानिए यह जो फिल्म शीट है इसका यह बेकार है गैस यह जो टीवी होते हैं LED TV यह LCD TV तो उसके अंदर काफी फिल्म होती है लगीवी अंदर काफी लेर होती है उनमें से एक लेर है मैं पुराना LCD TV लेग रहा था कावाले में सब जंद कर इसमें विलोक्स लोग बनाते रहता हूं तो गैस पूरी पूरी एक LCD TV उठा के लिए अब यह उ दिफ्यूजर कटकर लिया है और बहुत आसने से कट जाता है अब टेस्टिंग करते हैं तो भी यह पहले बिन डिफ्यूजर के देख लेते हैं और गई सकीन मानिए आपको यकीन ने होगा कि भाई सब भार चलते हैं लग बग मैं आपको टाइम दिखाता हूं गर आपको ट आपको अवाइब कितने लाइट हूं वाई ती दिन निगाले मॉस देखो अब आध साथ में सब्सक्राइब से हैं वाई मません अब यह नहीं चलती कि मैं प्लाइब मैं चलते हैं नहीं अदर मिरें पोले ठाज दूसलियों स्टेम देखान ऐसां नहीं तेकर देखा चान बान एक सेगंड को भी मैं इसे नहीं देख पा रहा था, बिल्कुल नहीं देख पा था, आपके साम में रियल, और कैमरे भी ऐसे नहीं देख सकता, जब अपनी आँखोचे देख सकता हूँ, डारेक्ट लाइब, तो चले कैसे लगा गए देखते हैं, अगर आप इसे लगाओ लगा दी है, और गाइस फैन चल रहा है, तो गाइस ये कूल रहेगी, जल्ली खराब नहीं होगी, उपर से हीट सिंग लगा रहे हैं, तो भाई, इसके लाइफ काफी ठीक रहेगे, आप जानते हो, चले बाहर चलते हैं, तो चले बाहर इसे माँ कर लेता हूँ, ठीक है, ओ लाइट काफी कम होगी, अब में इसे थोड़ा, मतला पूरे तरह से नहीं देख सकता है, लेकिन पहले से देख सकता हूँ, तो चले बाहर इस डिफ्यूजर को चिपकाते हैं, जो गाइस मैंने इसके लिए ही कट किया है, और ये बिलुकुल इसके एक्वल है, तो काफी सारे सकंद में होल कर दिये हैं, और हीट सिंग बेंड कर दिये, मोड दिये, तो कहा है कि होलो कुछ ने कवर कर दिया, इसलिए यहां से रोशनी नहीं निकली किया है, ना, टेस्टिंग कराने से पहले एक बात और बता दू, मैंने इसमें सिस्टम रखा था आप इस आ आग से पीछे हैं, देखी, ऐसे कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, ऐसे घुमा सकते हो, मतलब कर जो डारेक्शन आप इसे देना चाहो, दे सकते हो, यह सबसे सिंपल फोर्मिला है, ट्रापट आपको लगाने ही पड़ेगा, आपको चोड जोगार देखोगे, तो दिक्कत होगी, अब ट्रापट पर लगा कर इसकी टेस्टिंग करते हैं, तो भाई, बिल्कुल अंदेरा है, गुप, देगे ना, अब में से ओन करता हूँ, देगे भाई साब, तो आप देख से तो भाई, काफी तेज लाइट है, आप टिक टोक की वीडियो बनाते हो, यूटूब की अब चला के दिखाता हूँ, यह फैन कैसा चल रहा है, देगे, फैन चल रहा है, पतने आपको दिखाई देर होगा, ने दिखाई देर होगा, मैं बंद करता हूँ, देगे, रुख गया, और मैं मोबाल के एक बार फ्लैस हो चला है, तो ठीक नगाई, जिस साब की रुकाव सब्सक्राइब कर रहा हूँ, इतने वाइट काफी से बनाओके तो फैन तो आपको मस्ट लगाना ही पड़ेगा, एक बार इसकी ब्रैटनेस कम करका और दिखाता हूँ, शायद आपको दीख जाए, तो वाइस की बैक सैड में ही, ठीक है, घुमाते है, हाँ, कम हुआ, हाँ कम हो रहा है, यानि कि स्विच ओप यापी से कर सकते हो, यह वाइसा फुल लाइट है, यह कम हुई, यह और कम हुई, शायद आपको पता लगी कि नहीं, लिए लिए कि मैं ब्लुकुल अपने सामने देख सकता हूँ, कहां पे फरक पड़ता है, पता नहीं के देगी, यह औ बहुत लंबी वीड हो जाएगी, अब फ्रेंड्स यह जुगाड आपको अच्छा लोगा, इसके तरह मैं अब भी नहीं देख पा रहा हूँ, कैमेर पे देखकर बात कर रहा हूँ, और इस छट पर कोई दूसरी लाइट नहीं है, यकीन मानिए, उपर देख सकते हो, नीच मैं काम चला रहूँ, तो फ्रेंड्स आई होप यह जुगाड आपको अच्छा लोगा, गाइस बहुत महत लगिए, प्लीद दोस्ते लिटो को लाइक करें, सब्सक्राइब को मारे चेल को और बाई जरू बताएं यह जुगाड आपको कैसा लगा, थेंक्यू सो माच, किया थेंक्यूँ लायूँ लगे लुगाग लяхाड़को, अश्छािश, लोगे जरूअएंवे लगे लोगे लूगे ह por sínd लेएं लूण, छ तो कि अबगी है लगे होगे है, बहूँ़ों दो, ले स一点 कि लेकालाइने के ले लिए स्वाएंगा, ले लिट City, लुखे लेंक्